असलाव अलेकूम, हेलो एवरिवन, वेल्कम बैक टू माई चैनल, कैसे आप सब लोग, होफिले आप सब लोग ठीक होई आज मैं लेकर आई हूँ, बहुत ही सबरदस जट पटा सा मेरे स्टाइल में बना हुआ आलू का समोसा जिसे आप ज़रू ट्राइ करें, बहुत ही सबरदस, बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी है, विल्कुल बासार चैसा तो चलिए बनाते हैं, आलू का समोसा, वो भी मेरे स्टाइल में समोसा बनाने के लिए पहले उसका डू त्यार कर लेते हैं, इसके लिए, मैंने लिया है दaksi कप मेटा जान लिया है अब इसमें मैंने मिलाया है, वन टीड़ स्पून अजवाइन, उसे इस तरह हादों से क्र इपरिश, केहाया है इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आजाएगा अब इसमें मंडाला है वन टे स्पून हमक और कुकिंग वाइल आप चाहे तो कुकिंग वाइल दे सकते हैं या घी दे सकते हैं मैंने कुकिंग वाइल दिया है चाज से पाँश टेबले स्पून अब आटे को अच्छी तरह से मिला लेना है इस तरह से हाथ से ये टिप्स को फॉलो करेंगे तो आपकी जो समोसे हैं वो बहुत ही क्रिस्पी होंगे और हाथ से इस तरह से देख लें मोहिन परफेक्ट कि अगर मुटी में बन जाता आटा तो इसके मतलब आपका मोहिन परफे है और आपके जो भी रेसिपी आप तयार कीजेगा वो बिल्कुल खस्ते होंगे क्रिस्पी होंगे तो मैंने पानी से इसको डो को तयार कर लिया है और इसका डो थोड़ा सा सक्त होगा तो थोड़ा सा सक्त मैंने बनाया आलू लिया है आलू का ची तरह से बाल कर लिया है ए one table spoon, घरम मसाला, one teaspoon, आम चूर पॉडर और चाट मसाला, हल्दी पॉर्डर और लालमिश पॉर्डर वन टी स्पून और क्यूमन यानि जीरा पॉर्डर साबत जीरा है और धनिया की पत्ती और हरी मिच तो बाल लालू को इस तरह से क्रेश कर लिया है इसको मैश नहीं करना है अलके हाथों से क्रेश कर लिया है कि विवस मेरे चैनल पर आपको समॉसा की रिएसीपी मिल ज जाए कि पहलो वी मैंने समॉसा बनाया है को मैंने अपनी अमीक स्टाइल में बना था और outta हम पंपने स्टाइल में बना रही है तो एक पहन लिया तो इसमें डाला है कुकिंगयल 5 टेबुल स्पून और उसमें डाल आलू डाल दिया है, इसे भी थोड़ा दे तक सौटे करना, अब इसमें जितने भी पॉटर मसाले हैं, सब को मैंने मिला दिया है, बहुत ही सबर्दस चटपटा सा तयार हुआ था, आप अपने सारे मसाले अपने टेस्क रिकॉर्डिंग कम बेश कर सकते हैं, थोड़ा सा चट कि सारे मसाले आलू में अच्छी तरह से मिल जाएं, थोड़ा सा पानी दिया है, तो आलू में सारे मसाले अच्छी तरह से मिलके हैं, अब इसमें मैं अट कर दूँगी धनिया पॉर्डर और हरी मिश, तो समुसा का बहुत सबर्दस मसाले दार टेस्टी आलू तयार हुआ ह तो इसमें डाला है मैंने अल्दी पॉर्डर और लाल मिश पॉर्डर देनिया की पत्ती और हरी मिच बहुत ही अच्छा फलेवर है बहुत अच्छे खुश्पो आ हरी है तो तयार हो गया है इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं तो चुटकी मैंने इसमें 50 नमा केट कर दिया था डोव्यत reflecting पीडुग तयार हो गया है तो इससे हाथों में ओल लगाकर के थोड़ा ची तरह से नीट कर लेना है और इसकी पेड़े बना लेना पेड़े थोड़ा बड़े साइस के बनाना है तक एक पेड़े से दो समोसे तयार करूंगी मैं तो पेड़े भी मैं बना लिया है कॉंटर पर थोड़ा समयदा डस्ट किया है समोसे कर डो थोड़ा सक्त होना चाहिए तो अब इ बहुत ही एजी है आप इस तरह से घर पे बना सकते हैं आपको समोसा शीट की जरूरत भी नहीं होगी रमजान में भी इसे ट्राइ करें अब मैं इसे कट कर ले रही हूँ बीस सेंटर से इस तरह से कट कर लिया हो और इसके एज़े में पानी लगा लिया है अब इससे फोल्ड कर लिया है देखिए कौन की शेप में इसके टिप्स को अंगलियों से दबा दिया है ताकि समोसा फ्राइ करते वक बिलकुल खुले नही और इसमें जो आलो के स्टफिंग तियार किया है उसको फिल कर दिया है और इसके एज़ेस को अच्छी तरह से फिंगर से दबा लेना है तो देखिए बहुत ही आसानी से तयार हो गया बाजार जैसा चट पटा और क्रिस्पी समोसा दूसरे पार्ट्स को भी सी तरह से बेल कर देना है तो इस तरह से मैं बेल ले रही हूँ और इस तरह से पानी लगा करके कुन तयार करना है और इसमें आलो स्टफ कर देना है इसी तरह से सारे समोसे मैंने तयार कर लिए दे जो मिजर्मेंट मैंने बताया था आपको उसमें मैंने 12 समोसे बनाय थे इस तरह के देख तेल अची तरह से कर्म हो गया, उसके बाद फ्लेम को मीरियम कर दिया है, और सारे समोसे को फ्राइ कर लेना है, कोल्डन प्राउन होने तक, बहुत ही क्रिस्पी समोसा तेयार हुआ था, आप टिप सार्टी को फॉलो करें, तो बहुत ही मसेता, चटपटा, और मसालेतार समोसा आप इंजॉय कर सकते हैं, वीवर्स आपने अगर नहीं बनाया इस तरह से समोसे तो जरूर ट्राइ करें, मेरे स्टाइल में बहुत ही जबर्दस्थों का आप बनाएंगे तो तारीफ पाएंगे, शाम की चाय के साथ इसे इंजॉय करें, रमजान में समोसे की रेसिपी को और रेसिपी पसंद आती है तो इससे लाइक करें, लाइक करने में बिल्कुल कंजूसी ना करें चैनल पर समोसे की रेसिपी आपको मिल जाएगी जो बनाया था मैंने रमजान में वो मैंने अपनी अम्मी की स्टाइल में बनाया था और यह हिल्चेट पटाओ और साहकेदार समोसा, अलो समोसा मेरे स्टाइल में अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक करें अपने फैमली फ्रेंड में शेयर करें अपना फीडबैक जरूर दें विवर्स मेरे चैनल पर पहली बार आये हैं तो सब्सक्राइब करें बिल आइक उनको जरूर पेस करें ताकि आने विले वीडियो की नोटिफेक्शन सबसे पहले आपको मिले आई होब की रेसिपी आपको आलू समुसा क्रिस्पी मसालेदार रेसिपी पसंद आई होगी फिर म